और यह जो देख रहे हैं हमारे पास सेलरी सिलिप है और ओटी कैसा चल रहा है ओटी अभी कंटीनीव चल रहा है दो से तीन गंटा हम ज्यादा नहीं बोलेंगे दो से तीन गंटा ओटी चल रहा है फिर भी महिना का अभी 25,000 23,000 24,000 ऐसे लड़के लोग मंथली उठा ले रहे हाई आप सबी को फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है तो दोस्तों हमारे पीछे जो कंपनी देख रहे हैं बहुत बड़ा वेरा है इस कंपनी में अभी हैरिंग चल रहा है और मैं लगतार दो तिन दिन से इसी कंपनी के बारे में बता रहा हूं इसलिए बता रहा हूं हो कि इस कंपनी में अभी हेरिंग चल रहा है इसकंपनी में अभी लड़का और लड़की का जरूवत है इस कंपनी में काम के लिए तो अभी मैंने रिशेंटली में वेडियो आपलोड किया है जो थामनेल में मैंने बताया है कि 14 www 2019 successfulflower हूझे मेरा हिसाब में यह इवर है और भीदियो को लाज तक अब बने रहेगा अपको पता चल जाएगा और अभी दोस्तों कंपणी का बैगरांड प्लोग देख सकते हैं पूरा देख लीज потр45 maken का भीहां से जाएंगे अपने रूम पर जाएंगे और रूम पर ढाकर अपको है ओटी अभी कंटीनीव चल रहा है दो से तीन गंटा हम जादा नहीं बोलेंगे दो से तीन गंटा ओटी चल रहा है फिर भी महिना का अभी पचीस जार तीस जार चोबीस जार ऐसे लड़के लोग मंथली उठा ले रहे हैं तो अभी हम यहां से जाएंगे रूम और आपको इसका कुछ क्लिप डाल देंगे आप लोग अच्छा से प्ढ़ लिजीएगा क्या कैसा अल्री ऑर अभी अपको फिर से अछोड़ से डीटेल बी आपको फिर से शम्जाबी Pilink अभी दोस्तों यहां से जाएंगे अपना रूम पे तो चलते हैं दोस्तों अभी हम अपना और अभी हम जाएंगे च्छत पे जाएंगे और च्छत पे जाके आपको आज हवा तो ज्यादा चल रहा है बड़ देखते हैं पोशिस करते हैं कि आप लोग को पूरा जनकारी देदें और च्छत से उपर कैसा वीव मिलता है हमें और मौसम भाई बहुत ही बारी सो रहा है थोड़ा थोड़ा इदर बारी सो रहा है ज्यादा अभी आपको यह देख रहे हैं हमारे हाथ में दो सेलरी अभी कुछ आपको क्लिप मिलेगा आप लोग देख लिजिए कितना सेलरी आया इस मंत नॉम्मर मंत का पेमेंट कैसा आया ह है ओटी चल रहा है या नहीं चल रहा है आप लोग देख सकते हैं यह देक सकते हैं लिज और अभी आपको पुछ क्लिप आपको दिखाते हैं अब ही हमारे हाथ में देख रहे होंगे तो आज इसी का हम यह 9 मरमंत का रिवीव करने वाले हैं दिखाने वाले हैं आप लोग को कि 9 मरमंत का कितना प्रेमेंट हाई सेलरी कितना आया है तो आप लोग देख सकते हैं तो सबसे पहले अप लोग को दिखाते हैं, आप लोग देख रहे होंगे, यह 9 परमनत का यह शेलर इस्क्रीप है और सबसे पहले आपको basic salary कितना मिलता है इस company में, आपको basic salary से सुरुवाद करते हैं तो बैसिक शेलरी है आपको आप लोग देख सकते हैं आपको स्क्रीन पे सो हो रहा होगा आप लोग देख लिजेगा बैसिक शेलरी है आपको आठ गंटा का आपको पीए पीएस आई काट करके 14,039 रुपया है ये चीज मैंने पहले भी कनफंग किया है और देखिए एडवा लेते हैं तो उसका सेलरी में मिलता है यानिकि लीप लीप सेलरी आपको 809 रुपिस दिया है और ओटी बहुती जरूरी है बताना ओटी रेट क्या चल रहा है तो पोटी देख सकते हैं ओटी वन आवर का 134.9 यानिकि 132 या 134 रुपिस है तो यह होगी आपको ग्रोश आप अपने शेलरी का सेलरी है यह होगी आपको सेलरी का कंडिशन रहेगा यह होगी आपको सेलरी का कंडिशन तो और इस मंत है अध्क के कमत रफ 전व खालए आफ को क्यinge से पहले हैं कितना पॉप हंजी है अवा लुग लिए आफ लोग को दिखाते हैं अर्निंग कितना हुआ है अ एडवांस बोनस यानि कि आप अगर 26 स्टेज से ज्यादा करते हैं तो आपको कुछ थोड़ा पढ़ा कि मिलता है तो आपको देखिए बेसिक कितना मिला है बेसिक 15,108 रुपया मिला यह अर्निंग हुआ है मन्क्ली अर्निंग हुआ है और अटेंडेंस बोनस भी देखिए कि ह हाँ कितना मेर्गे व्यकी है 28 डिन, 28 दीन का, अप इस लिए बेसिक own बूइज से एक जादा हुआ है और ओर लिप लिप इखिए शेलरी, आपको कितना माता यह थे अपको माता है त्स में है 809 रुपीश ब्स हैज त्रयक यह 26 रुिज ने 28 डेस क kidding सबसे ज्यादा बना है इस मत आपको दिखाते हैं और 66.5 यानि के साड़े छी आसट गंटा बोटी किये हैं तो ओटी का ही इनका देख सकते हैं इनको डबल सेलरी दिया गया है तो इनका ये टोटल आप लोग देख सकते हैं इसमें से आपको क्या क्या कट करके आपको बाद में देख सकते हैं कितना है तो यह हो गया आपको रिव्यू कर दिये हैं बाद में अभी एक और बहुत ही जानकारी देने वाले हैं कि डीटेल फिर से अपने से भी बता देंगे क्या क्या ज्वाइनिंग करने के लिए डोकुमेंट कैसा क्या रहेगा तो आप लोग वीडियो को लाज तक बने रहेगा और आप लोग ब्लीप करते हैं तो अमारे पास कॉंटेक किजेगा कॉंटेक नमर आपको डिस्क्रिप्शन नहीं तो कॉमेंट में रहेगा अभी आप लोग सेलरे से लिप का कुछ रिव्यू देखे होंगे तो आप लोग रिव्यू में आप लोग समझी गए होंगे कि मन्थली में कितना पेमेंट तूट जा रहा है कितना तक उठा सकते हैं आप लोग ये देखे लिए होंगे और अभी हम आपको बताएंगे जैसे कि ज्वाइनिंग करने के लिए आप मेरे पास आते हैं दूसरे स्टेट से आते हैं तो लोकेशन लोकेशन बताएंगे और सब चीज पूरा डीटेल में आपको जानकारी देना जरूर है कहां पर लोकेशन है क्या काम होता है क्या स्यालरी तो आप लोग देखे लिए हैं बट फिर से आप लोग को एक बार बता देंगे अच्छा से और जीसे कि हमारे पास आने के लिए नजफी की बताते हैं नजफी की कौन सा उस्टेशन के आप लोग को उतरना पड़ेगा जैसे कि आप ज़हरकंद से आब उडिशा से आते हैं वेस्ट बंगल से कहीं से आप आते हैं औनशाबी एस्टेट से तो आपको सबसे पहले उतर सबसे बड़ा मजिस्टिक बस एस्टेंड है वहां से आपको बस पकड़ना है चिंतामनी बस पकड़ना है टिकट लेना है एज क्रोस का ठीक है एज क्रोस उतर के कॉल की जगा मेरे को यह हो गया लोकेशन का पूरा कनफर्म कर दी है और क्रिश्णा राजकुराम उतरते हैं रेलवे स्टेशन तो बगल में एक टीन फैक्टरी जगह का नाम है बगल में यह अपोजीट में ही टीन फैक्टरी है वहां से आपको डिरेक्टली बस मिल जाएगा आपको चिंतामनी बस एज क्रो अभी में फिमेल कंडिडेट का भी हैर करने लगा तो अभी हमारे पास मेल कंडिडेट तो आ जाएंगे बट फिमेल कंडिडेट के लिए क्या कैसा आपको रहेगा वो चीज बताते हैं फिमेल कंडिडेट के लिए अगर वन परसन है तो वो मेरे पास मत आईएगा अगर चा करने के लिए डोकुमेंट बताना बहुत ही जरूरी है तो डोकुमेंट में आपको अधार Geshe पैन काड है तो सही है नहीं तो कोई दीकत नहीं है अधार काड पैन काड सीट बैंक एकाउंट दो पासपोर्ट साइज फोट्टो और सूझ कमपल्सरी है कंपनी में पहले काम करने के लिए जाहिएगा तो आपको सूझ कमपल्सरी है सूज मतलब आप लोग समझ रहा है ना बहुत सारे भाई समझ नहीं पाते हैं क्यूंकि कोई पड़ा लिका होते हैं को उनको पता नहीं रहता है सूज का मतलब क्या होता है तो सूज मतलब जूद्ता ध्यान रखेगा यह हो गया आपको जौइनिंग करने के लिए यह आपको कंपनी में यह सब चीज बसक्राइब को लेकर अप्पर देए और आप जैसे कंपनी में जाते हैं तो इंटरब्यू भी होता है चोटा मूटा इंटरब्यू भी होता है तो इंग्लिस पढ़ने के लिए आना चाहिए यह हो गया इंग्लिस पढ़ने के लिए आना चाहिए यह हो गया इंग्लिस पढ़ने के लिए आता है तो आप यह काम के लिए आप सक्षम है ठीक है यह हो गया जोइनिंग करने का प्रोसेस इंग्लिस पढ़ने के लिए आना हुआ है तभी आप मेरे पास आईएगा अनियाथा मत आईएगा ठीक है यह हो गया एज लिमीट का आपको कराइटेरिया बता दिए इस कंपनी में काम बताना बहुत ही जरूरी है यह हो गया काम के बारे में कुछ जानकारी आप लोग को दे देते हैं क्या काम है नहीं है वह आपको बता देते हैं तो काम है हमारे पास पिकिंग पैकिंग और स्केनिंग लोडिंग अनलोडिंग पुट वे यह सब काम चलता है कंपनी में तो पिकिंग का मतलब होता है पिकिंग कैसा काम होता है वो चीज़ आपको बता देते हैं पिकिंग यह है कि आपको डिबाइस म आपको रहएगा दोई डिवाइस से आपको उसमें सो करेगा उसी से आपको निकालना है इसकेन करके और पैक करना ये हो गया काम का आपको प्रोसेस बता दीए कंपनी में फैसलिटी की बात करें तो फैसलिटी क्या-क्या है वो चीज भी बताना जरूरी है तो आपको सेलरी कितना है तो आट घंटे-टा का है बाद में आपको कितना टाइम को ड्यूटी करना है वह बताते हैं 8 घंटा duty करना है 26 दिन duty करना है 4 चुटी आपको company से आपको मिलेगा यह हो कि आपको duty का criteria आपको बता दिये हैं यह only for day shift का है और company में लड़की लोग ज्यादा तर day shift ही करती है लड़की लोग का day shift ही रहेगा night shift ओला यह company नहीं है लड़की लोग का only for day shift रहेगा तो day shift में ओटी भी मिल जाता है लड़की लोग को एक घंटा दो घंटा है से ओटी भी मिल जाता है तो ओटी का rate है वन आवर का 134 रूपीस है 134 रूपया ओटी रेट है यह हो गया day shift का condition बता दिये हैं यह लड़का का भी same salary लड़की का भी same salary है और night shift का बताते हैं night shift का कितना है तो night shift का आपको 8 गंटा का 14,000 है पीएपीस है कट करके facility में आपको night shift में आपको खाना free मिलेगा बाद में आपको night shift बहुत सारे company में क्या होता है night shift allowance मिलता है तो इस company में night allowance नहीं है तो यहाँ पे क्या एक best facility है आप इसको ओटी का facility है ओटी ओटी अब मंतली में आपको पचास घंटा साट घंटा अभी तो ज्यादा तरह उतना अभी बहुत सारा company में काम उतना नहीं चल रहा है लेकिन फिर भी इस company में काम चल रहा है ओटी मिनमम दो घंटा तीन घंटा है से हम directly बता रहे हैं आप लोग से केमेंट आप लोग देखे होंगे कितना हैस्टली salary उठाए है 25,000 हम 25,000 तक अभी बता रहे हैं क्यूंकि 25,000 26,000 से ज्यादा लड़का लोग नहीं उठा पा रहा है तो यह होगी आपको salary का condition बता दी है यह night ship का और night ship में same ot rate लड़का का और लड़की का same rate 134 रुपिस दोन बता दी है और यह होगी आप पूरा company का process बता दी है और हमारे पास आप आते हैं तो हमारे पास से आपको कुछ सुविधा मिलता है या नहीं मिलता हो चीज भी बताना बहुत ही जरूरी है तो हमारे पास अभी मैंने recently में दो तिन वीडियो मैंने डाला था कि जिसमें कि मैं सिक्रोटी मनी के तुरू चार्ज करता था रूम एडवांस के लिए 1000 तो बहुत सारे भाई लोग हमारे पास आएं देखें कि उनके पास ऐसा हाला था है इनसे देखके हम थोड़ा इंपायर होके हम यह चीज बन करने के लिए सोचें कि कल ही मेरे पास एक कंडिडेट आये उनके पास पैसा भी नहीं था तो एक ना जरूरी है तो कमपणी में खाना होना कैसे भी खिला के उनके हो इंटर्व्यू करा दिये तो आईसा मुसीबत में आते है तो क्या करना सपोर्ट तो करना बनता है ना भाई तो आज से हम आपको बता देए हैं कि हमारे पास उपकोस्ट जोब है और बाकी बाद हमारे तरफ से फैसलिटी भी आपको बताएंगे रूम का फैसलिटी आपको हम प्रोभाइट करवा देंगे और अगर चार पांच लड़के लोग भी आते हैं तो एक रूम प्रोभाइट करवा देंगे आराम से जो भी भाई क्या एक चीज और फैसलीटी मिलता है खाना का खाना का अप लोग अगर मेरे पास आते हैं तो स्टार्टिंग में आपको एक सप्ता तो आपको कैसे भी करके आपको और जैस्ट करना ही परेगा एक सप्ता का आपको खाना का बिवस्था खाली ले के आईएगा और हमारे पास आईएगा तो रूम का एडवांस बगरा का कुछ जरूरत है क्या तो आप लोग को बदा दिये कि कुछ भी जरूरत नहीं है अभी मैंने देखके इंस्पायर होके यह चीज़ बन कर दिया क्योंकि भाई कोई भी आते हैं तो बहुत सारे भाई लो तो दोस्तों अभी हम यहां से जाएंगे अभी हम दोस्तों देखिए रूम के पास आ गया है और रूम का कंडिशन आप लोग को दिखा जाते हैं अभी सखिया अभी पूरा रेडी हुआ है अभी ऐसा कंडिशन वास रूम अधर रहेगा आपको को देख सकते हैं बाकी बात पान फिश्बार पाणी इन फिर आ रहा है अईसाई रूम हाई रूम देख लीजिए आप लोग बाकी बाद आप लोगे बाद आपनों डेश्कते हैं रूम आइसाई कंडिसन अगर चारपास लोग आते हैं तो यह दो गुम अब ड़ोग सकते हैं इसका रूम रेंड है एक और मिका एक हजार रेंड रहेगा thirdley तो दोस्तो हिसाहिं सभी रूम पूरण देखे होंगे टोसाहीrूम बाकी बात आप लोगा ना चाहते हैं तो आज का भीडियो थे नहीं दो students मिलते है नेस्ट वीडियोमे इसक्वारी कहां Yeah